Welcome to my YouTube channel. सभी भाइयों को राम राम भाई। आज एक नई वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। और ये वीडियो काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं मेरे इन्फॉर्मेशन के बारे में, मैं कौन सी स्टडी कर रहा हूँ और मैं UK क्यों आया, ये चीज़ तो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। और अभी आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो रिलेटेड टू UK, क्योंकि 2023 के अंदर बहुत बड़ा बैच आने वाला है, January बैच भी बड़ा होता है, पर September is the biggest batch होता है जो students, International students आते हैं UK के अंदर या फिर एनी अदर कंट्रीज़ के अंदर जाते हैं। तो आप अपने फ्यूचर के लिए बेस्ट डिसीजन ले पाओ, इसके लिए ये इन्फॉर्मेशन सारी दे रहा हूँ मैं। और ये जो UK है इस हिसाब से भी कौन कौन से यहाँ पे मतलब भी मेरे कितने खर्चे आए, तो आप अपने हिसाब से आपका अंदाज़ा लगा के कंपैरिजन कर सकते हो। तो आज की वीडियो रिलेटेड होने वाली है एक्सपेंडिचर ऑफ मेरा मतलब UK आने का, UK वीज़ा का कर लो चाहे टोटल फीस का कर लो, तो वो सारा टोटल एक्सपेंडिचर आप काउंट कर लेना। तो मेरी आज से हम सबसे पहले सबसे बड़ी चीज़ होती है वो होती है University फ़ीस। और University फ़ीस से पहले आपको बता दूँ भी चाहे इंस्टाग्राम पर कर लो फॉलो, और वहाँ आप अपने मन में जो भी क्वेश्चन हो related to visa, related to मान के चलो education, related to university selection, accommodation, इस टाइप के क्वेश्चन आप वहाँ पूछ सकते हो। तो वहाँ मैं ट्राई करता हूँ भी एज मच एज पॉसिबल जितना जल्दी हो सके रिप्लाई देने की। तो वीज़ा से रिलेटेड भी आप इंडिया के अंदर कोई एजेंट आपको कुछ बोल रहा है तो आप उस चीज़ को भी कंफर्मेशन कर सकते हो। मुझे मान के चलो अब दस सेकंड में बीस सेकंड में बताने में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आती। तो आप बेझिझक इंस्टाग्राम पर ऊपर दिए हुए मान के चलो फॉलो से फॉलो कर को करके और कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हो। तो वापस back to the topic, university fees. University fees थी भाई मेरी तो चौदह हज़ार पाँच सौ pound, fourteen thousand five hundred was my university fees. और इसमें से मैंने एट थाउजेंड इंडिया से पे की थी, एट थाउजेंड मैंने इंडिया से पे कर दी थी। उसके बाद उसके बाद मेरा एक्सपेंडिचर है, ऑफर लेटर का कोई एक्सपेंडिचर नहीं होता, कोई किस, कहीं किसी प्रकार का चार्ज नहीं होता ऑफर लेटर का। तो जो भी बोलते UK के ऑफर लेटर का कोई चार्ज नहीं होता। तो आपकी फ़ीस का पार्ट ही होता है जो डिपॉजिट अमाउंट ये कहते हैं स्टार्टिंग में देना होता है, जो फीस का एक डिपॉजिट अमाउंट होता है। तो मैंने टोटल फीस भर दी थी एट थाउजेंड पाउंड भर दी थी मैंने। उनकी रिक्वायरमेंट थी सिक्सटी परसेंट फ़ी की। पहले मैंने सेवन थाउजेंड पाउंड भरी थी और उसके बाद सात हज़ार पाउंड के बाद जो मेरी कंसल्टेंसी थी उन्होंने कहा भी एक एक हज़ार पाउंड और भरो आप, क्योंकि वो University की रिक्वायरमेंट है सिक्सटी थाउजेंड। तो masters के लिए सिक्सटी और सेवेंटी थाउजेंड फीस की ऑब्वियसली रिक्वायरमेंट होती ही होती है। तो अब रही बात फीसेस भी इंक्रीज़ होगी एज़ कंपेयर टू मेरी University की फ़ीस सत्रह हज़ार होगी, सेवेंटी थाउजेंड होगी, जो कि फोर्टीन थाउजेंड थी दो हज़ार बाईस के फेब के अंदर। तो अभी देख लो एक साल के अंदर तीन चार हज़ार पाउंड बढ़ना बहुत बड़ी बात है। उसके बाद मेरा एक्सपेंडिचर मान के चलो खर्चा इसके अंदर मान के चलो मेडिकल का कोई खर्चा नहीं होता, चंडीगढ़ से करवाया था मैंने मेडिकल, और मेडिकल के अंदर जस्ट वो टीबी टेस्ट करते हैं जिसके दो हज़ार रुपये लगे थे बस। और ट्रैवल का तो वो तो इंडिया का आपको पता ही है, अभी चंडीगढ़ जाना या फिर दिल्ली जो भी आपके पास में पड़ता है जहाँ आपका टेस्ट बुक होता है मेडिकल, तो वहाँ आप करवा सकते हो इसलिए, इसमें कोई बड़े खर्चे वाली बात नहीं है। तो अब आ जाते हैं फंड्स आपको शो करने होते हैं। फंड्स कितने शो करने होते हैं? फंड्स आपको अब फॉर एग्जांपल में मैंने london के अंदर आना था, london के तेरह हज़ार के समथिंग फंड शो करने होते हैं। अभी ग्यारह हज़ार के समथिंग london के होते हैं और आउटर london होते हैं, इसके डिफरेंट होते हैं। तो आउटर london के नौ हज़ार के समथिंग है और इनके ग्यारह हज़ार के समथिंग है। तो अभी इंक्रीज हो गई हैं ये, क्योंकि इन्फ्लेशन रेट बहुत हाई हो चुकी है। तो नाइन मंथ्स का आपको इसके हिसाब से मन के चलो भी ये चाहते हैं भी नाइन मंथ का आपके पास मनी हो यहाँ सर्वाइव करने के लिए after paying your full fee. तो मेरे को एक आप ये गलती कभी मत करना जब भी आप UK की फाइल लगाओ भी आप ये सोच लो भी ग्यारह हज़ार पाउंड यानी कि इंडिया के बड़े बड़े लगा लो तो ग्यारह लाख रुपए मेरे को शो करने हैं। नहीं, आपको ग्यारह लाख शो नहीं करने, याद ग्यारह लाख आपको तब शो करने हैं जब आपने जो University की चौदह हज़ार पाँच सौ फॉर एग्जांपल मेरे पे ही लेते हैं, फॉर एग्जांपल चौदह हज़ार पाँच सौ मेरी फीस थी तो मैंने चौदह हज़ार पाँच सौ टोटली एडवांस इन इंडिया से ही पे कर दी है। तो वो चीज़ें हैं वो वो आप मान के चलो भी चौदह हज़ार पाँच सौ मैंने फुल फी पे कर दी है, अब मेरे को और कोई फीस नहीं देनी, अब मेरे को सिर्फ और सिर्फ मेरा खर्चा यहाँ लिविंग एक्सपेंसेस कवर करने, तब जाके वो फंड्स हैं। तो आप गूगल से देख के वो थोड़ा मतलब कंफ्यूज मत हुआ करो। अब मेरे को कितने शो करने थे, अब इनर london था तो मेरे को ग्यारह हज़ार तो वो हो गए, और ऊपर से मेरे को जो रिमेनिंग फीस थी छः हज़ार पाँच सौ के समथिंग, वो फी इसके मैं कैलकुलेट करके लगभग अठारह उन्नीस लाख रुपए जो बने थे, मैंने उन्नीस लाख की एफडी शो की थी। तो वो आपको फंड शो करने होते हैं। उन्नीस लाख की एफडी शो की थी और एट थाउजेंड मैंने आठ लाख रुपए मैंने फीस भरी थी। अब आ जाते हैं ये दोनों खर्चे होने के बाद University आपसे मेडिकल लेने के बाद कैश इश्यू के टाइम आपसे कैश इश्यू के टाइम आपसे कुछ नहीं मानती। University को चाहिए टीबी सर्टिफिकेट, जो ये मेडिकल सर्टिफिकेट हो गया, और फीस चाहिए, और कुछ नहीं चाहिए। उसके बाद आ जाता है NHS का। तो NHS का आपका लेंथ ऑफ कोर्स डिपेंड करता है। जो बैचलर वाले होते हैं तीन तीन साल के कोर्स होते हैं, उनका मान के चलो लगभग एक लाख बीस तीस हज़ार के समथिंग पड़ता है। जब मैं आया था उस टाइम इतना था, अभी इंक्रीज हो गया होगा थोड़ा बहुत क्योंकि NHS भी थोड़ा यहाँ पे स्ट्रगल कर रहा है, तो इतना बड़ा नहीं होता, पर ठीक है, इनको कवर करना ही आपको ये मैंडेटरी है। जब आप वीज़ा लगाओ तो आपके पास NHS का ये होना ही चाहिए। तो अब बात कर लेते हैं कंसल्टेंसी फीस की। Consultancy fees is the part also twenty five thousand जो एजेंट्स लेते हैं या फिर कंसल्टेंसी वाले लेते हैं, वो आपकी अलग अलग ट्वेंटी थाउजेंड वो अलग अलग होती है आपकी। तो अभी देख लो, अभी वो फंड हो गए और फ़ी पे होगी, और फ़ी पे के बाद अभी मेडिकल, मेडिकल के बाद NHS, NHS के अंदर नेशनल जो यहाँ का इंश्योरेंस होता है, तो मेरा ये लगा था नाइन्टी फाइव थाउजेंड के, नाइन्टी फाइव थाउजेंड का मेरा नेशनल इंश्योरेंस था यूके का, जो मेरा मान के चलो मेरे कोर्स की लेंथ पे डिपेंड करता है। तो बेसिकली ये जो masters degree के अंदर आते हैं एक साल का होता है, तो मेरा कोर्स लगभग दो साल का था, जिसमें मेरे को फीस तो एक साल की पे करनी थी, एक साल एक्स्ट्रा मेरे को मिला था, जो प्लेसमेंट ईयर बोल दो या इंटर्नशिप ईयर बोल दो, जिसमें सिर्फ एक डेजर्टेशन का मॉड्यूल चल रहा है जो कि मेरा अभी चल रहा है। तो कोर्स मेरा ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है मास्टर्स वन ईयर की, अब डेजर्टेशन चल रही है और करियर एनहेंसमेंट चल रहा है, जो कि जॉब्स कैसे सर्च करनी होती है, सीवी कैसे बनाता होता है, तो वो सारा कोर्स चल रहा है। तो सिर्फ और सिर्फ दो क्लासें लग रही है अभी। तो यूके का वेदर अभी टोटली चेंज हो चुका है। तो अभी मान के चलो समर आ रहे हैं, तो समर में सबकी छुट्टियां आएगी, तो उसमें आप काम कर सकते हो। NHS की फ़ीस के बाद आती है अपनी एम्बेसी फ़ीस। एम्बेसी फ़ीस का अंदाज़ा लगा लो भी आप, एम्बेसी फ़ीस कितनी होगी। जो फाइव डे की प्रायोरिटी होती है वो फिफ्टी फाइव थाउजेंड के आसपास होती है, fifty five to sixty thousand होती है, क्योंकि ये यहाँ पे क्या करते हैं, ये पाउंड्स में पेमेंट लेते हैं, तो वो ऊपर नीचे थोड़ी बहुत होती रहती है। जो नॉर्मली आप जो वीज़ा अप्लाई करते हो, जो लगभग मान के चलो जो नॉर्मल वीज़ा है जिसमें कोई प्रायोरिटी नहीं है, वो उनका टाइम पीरियड है जो जितने भी वीक है उस वीक के अंदर वो वीज़ा आएगा, वो आपको पड़ेगा thirty six thirty five thousand के आसपास वो पड़ेगा। तो अभी वो तो सबसे बेस्ट रिकमेंडेशन यही है अभी भी आप फाइव डे वाला लो तो सिक्सटी थाउजेंड तो लगेंगे, पर आपको फाइव डे के अंदर रिजल्ट मिल जाएगा, क्योंकि फंड्स भी तो आपको ट्वेंटी एट डेज शो करने होते हैं। तो फंड्स के चक्कर में ना पड़े, क्योंकि कई स्टूडेंट मैंने देखा अभी अभी सितंबर इंटेक में जाना है और अभी फंड शो कर रहे हैं, तो फंड शो तो आपको ट्वेंटी एट डेज ही होने चाहिए। छः छः महीने फंड रख के ब्याज देने से या इंटरेस्ट देने से बैंक को या एजेंट को, जैसे भी आप जैसे भी करके आप फंड अरेंज कर रहे हो या खुद के फंड कहीं भी है, तो आप उन फंड को रोक के मत रखो, आपको फंड सिर्फ ट्वेंटी एट डेज ही होल्ड चाहिए। और इसकी कंफर्मेशन आप यूके की वेबसाइट या U K I V dot G O V dot के ऊपर जाके कर सकते हो। तो ये हो गया। अभी वीज़ा आने के बाद आपको मान के चलो आप कपड़े वगैरह ये चीज़ें पर ज़्यादा स्पेंड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने जैसे मान कर चलो सर्दियों के कपड़े ले लो नॉर्मल से ब्रांडेड वगैरह, इन चीज़ों में यहाँ कोई मैटर नहीं करता कि कौन ब्रांडेड पहन रहा है, किसके पास कौन से शूज़ है। इंडिया में वही नाइकी एयर जॉर्डन के मान के चलो पंद्रह सौ पंद्रह सौ दो दो हज़ार रुपये में मिलते रहते हैं, और वहीं ये यहाँ पे पंद्रह पंद्रह हज़ार के भी लोग लेते हैं। और सेम तो यहाँ पे कोई ऐसा मन नहीं है अभी यहाँ वहाँ से एक लाख की या डेढ़ लाख की शॉपिंग कर गया हो ये वो, जितना भी कैश है आपके पास चलो एक्स्ट्रा है, किसी के पास किसी के पास नहीं है, तो काम करने के लिए यहाँ नॉर्मल लोअर टी शर्ट चाहिए और आपको बस सर्दियों से बचाने के लिए सर्दियों के कपड़े चाहिए। तो सितंबर इंटेक में आ रहे हैं वो सर्दियों के कपड़े ज़रूर लेके आए। और रही बात फ्लाइट की, तो फ़्लाइट है, वो फ़्लाइट आपको अगर आपका वीज़ा जल्दी आ गया, आपका कोर्स एक मंथ बाद स्टार्ट हो गया, तो आपके पास बहुत टाइम है, आप फ़्लाइट इजीली बुक कर सकते हो। पर आप, आपका कोर्स अगले दस दिन में, पाँच दिन में स्टार्ट हो रहा है, आपका एजेंट बोल रहा है आप जाओ वहाँ पे, क्योंकि वो इमिग्रेशन भी होते हैं, वो पूछते हैं भी आपने क्यों लेट किया इतना। तो ये सारी चीज़ों चीज़ों से, दिक्कतों से बचने के लिए आपको आना होता है अपने कोर्स से पहले पहले। तो आपके कोर्स स्टार्ट होने से पहले आप यहाँ आओगे तो फ़्लाइट आपकी अगर आपके दो तीन दिन में बुक करनी है तो वो महंगी पड़ सकती है। वो एक लाख से मेरी फ़्लाइट हुई थी सिक्सटी फाइव थाउजेंड की, तो पैंसठ हज़ार की मेरी फ़्लाइट हुई थी, सिर्फ डायरेक्ट वर्जिन एटलांटिका थी और ये डायरेक्ट इंडिया दिल्ली से यहाँ पे हीथ्रो एयरपोर्ट लंदन आई थी। यहाँ कोई मैंने स्टे वगैरह नहीं लिया था। तो अभी स्टे वाली भी काफ़ी महंगी, और आपने दूर तक फ़्लाइट बुक करो तो मान के चलो अब सस्ती हो जाती है। तो फ़्लाइट की प्राइस कोई फिक्स नहीं होती, तो वो आपको मैं स्पेसिफिकली नहीं बता सकता। तो ये मान के चलो टोटल खर्चे हो गए यूके के। और अब आपको साथ में कितने लेके आने हैं वो चीज़ मैं आपको बता दूँ। जब मैं आया था उस हिसाब से मान के चलो वन थाउजेंड पाउंड मैं साथ में लेके आया था, एक हज़ार पाउंड लेके आया था, जिसमें मैं मान के चलो लगभग दो मंथ तक या फिर दो ढाई मंथ तक सर्वाइव कर सकूँ। क्योंकि जॉब फाइंड आउट करने में, कुछ भी करने में, मान के चलो जॉब फाइंड आउट करने में या फिर एरिया समझने में, कैसे भी कर लो ले लो, आपको टाइम लग जाता है। इतना ईजी नहीं होता अभी आपको अगले दिन ही आते ही जॉब मिल जाए। जॉब का तो आपको पता ही है काफ़ी मुश्किल हो रखा है यूके के अंदर। इस पे भी पर्टिकुलर वीडियोस बना रहा हूँ मैं भी, जॉब्स कैसे लें या फिर आ, किस कैटेगरी में ना आए तो ताकि आपको आगे दिक्कत ना आए। तो जॉब्स वाला सीन तो ये हो गया, पर आपको एटलीस्ट अब के हिसाब से कपड़ों पे कम स्पेंड करके इंडिया में और खर्चे छोटे मोटे आप जितने भी बचा सको बचा के यहाँ यूके के अंदर कैश ज़रूर लेके आएँ। कैश या जो भी अकाउंट में आपके पैसे हो तो आपके पास बैकअप होना चाहिए। ऑलमोस्ट थ्री मंथ्स का बैकअप आपके पास होना चाहिए यूके के अंदर स्टेबल होने के लिए। तो students काफ़ी स्ट्रगल करते हैं क्योंकि इंडिया में वो मान के चलो बाहर जाना है बाहर जाना है, इस चक्कर में वो कपड़े वगैरह पे पैसे बहुत ज़्यादा लगा देते हैं और बाद में फिर वो यहाँ लाने के लिए उनकी सेविंग्स कम पड़ती है। तो वो चीज़ें कभी मत करना ताकि आपको आगे से दिक्कत ना आए। तो ये टोटल ऑलमोस्ट एक्सपेंडिचर था मेरा यूके का आने का, जो 10 से 15 लाख के बीच में लगभग आता है, जो आपकी फ़ीस पे डिपेंड करता है। तो आप देख लो जिस हिसाब से जिसको भी यूके आने का प्लान करना, तो ये हो गया मास्टर के लिए। बैचलर के लिए है सेम ही, सारी चीज़ें सेम है, पर बैचलर के लिए NHS बढ़ जाता है क्योंकि उसको तीन साल का कवर करना होता है और masters वाले को एक साल का कवर करना होता है, तो NHS बढ़ जाता है। जो एम्बेसी फीस है वो सेम रहती है, मेडिकल सेम रहता है, पर उसको फंड्स थोड़े ज़्यादा शो करने होते हैं, फंड्स ज़्यादा शो करने होते हैं क्योंकि उसकी फ़ीस तीन साल की है। और ऊपर से रही बात, उसको मान के चलो भी आप सोच के देखो भी पंद्रह हज़ार पाउंड, पंद्रह लाख रुपए एक साल की फ़ीस है, तो वो थ्री ईयर की डिग्री में आके फोर्टी फाइव थाउजेंड, पैंतालीस लाख रुपए उसको फीस भरनी है, जिसमें वो सात लाख भर के आता है, तो थर्टी एट लैक्स वो तीन साल में यहाँ कमा के इसी गवर्नमेंट को यहाँ देने हैं उसको। तो ये चीज़ें दिमाग में डाल के ज़रूर आएँ, किसी मान के चलो बाहर के वीडियोस और इन चीज़ों के चक्कर में गलत डिसीजन ना ले अपने फ्यूचर का। और जो जो भाई जिनके भी रिश्तेदार या फिर जो भी फ्रेंड सर्किल में कोई बाहर आना चाहता है तो वीडियो को कर दो भाई शेयर और लाइक एंड कर दो सब्सक्राइब। ऐसी और वीडियो रिलेटेड टू यूके या फिर एनी अदर कंट्रीज आप मेरे से क्वेश्चन पूछ सकते हो, जितनी मेरे पास इन्फॉर्मेशन होगी उससे हिसाब से मैं आपको आंसर्स कर दूंगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, देखने के लिए भाई सभी का धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।